नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Bihar की अब तक की बड़ी खबरों को। Bihar में शिक्षण संस्थान खोलने को लेकर शिक्षा विभाग ने बुलाई high level meeting. Bihar में शिक्षण संस्थान खोलने को लेकर शिक्षा विभाग ने high level meeting का आयोजन करवाने की बात कही है। मेरी जानकारी के अनुसार Bihar में स्कूल खुलेंगे या नहीं, इस पर फैसला बाईस September को लेने की बात कही गई है। शिक्षा विभाग के सरकारी एवं निजी स्कूल को खोलने पर बाईस September को फैसला लेने का आश्वासन दिया गया है। इसके लिए उच्च स्तरीय बैठक का आयोजन करवाया गया है। Covid-19 के माहौल की वजह से Bihar में चौदह मार्च से शैक्षणिक संस्थान पूरी तरीके से बंद है। शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने इस बैठक को बुलाया है। बैठक में स्कूल खोलने पर विचार विमर्श किया जाएगा। बैठक में स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों की सुरक्षा को लेकर भी चर्चा होगी। अगर स्कूल खोलने पर कोई निर्णय होता है तो उसमें यह भी देखा जाएगा कि छात्रों की सुरक्षा का हर स्तर पर पालन हो। बाईस September को बुलाई गई बैठक में शिक्षा विभाग के सभी वरीय अधिकारी शामिल होंगे। Mithila के लोगों के लिए सरकार ने दी खुशखबरी। Mithila वासियों के लिए अहम सूचना। उड़ान योजना के तहत यात्री सेवा के लिए तैयार हो रहे Darbhanga Airport से आठ नवंबर से फ्लाइट सर्विस मुहैया करवाई जाएगी। स्पाइस जेट ने यात्रियों के लिए ऑनलाइन टिकट विंडो खोल दिया है। दिल्ली, बेंगलुरु और मुंबई से Darbhanga के लिए टिकट की बुकिंग प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। Mithila के लोगों को अब कुछ ही दिनों में Darbhanga से फ्लाइट की सेवा शुरू हो जाएगी, क्योंकि इन्हें इसका इंतजार काफी लंबे समय से था। Darbhanga के लोग टिकट बुकिंग कराकर अपनी खुशी का इजहार सोशल मीडिया के माध्यम से कर रहे हैं। आपको बता दें, हाल ही में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने Darbhanga Airport का दौरा किया था। उन्होंने टिकट बुकिंग के जल्द से जल्द शुरू होने का ऐलान कर दिया था। Bihar के इंजीनियरिंग कॉलेज में बढ़ेगी दो सौ दस सीटें। Bihar के इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन के लिए जल्द ही नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। जेईई मेंस के स्कोर पर ही Bihar के सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन होगा। Bihar संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा परिषद जेईई मेंस में शामिल Bihar के छात्रों के लिस्ट के आधार पर यहां एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे जाएंगे। इसके बाद उसी के आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। मेरिट लिस्ट के अनुसार ही इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन की अनुमति दी जाएगी। इसके बाद सीटों की सहायता की जाएगी। साथ ही साथ नए सत्र में दो हज़ार बीस में दो सौ दस बढ़ी हुई सीटों पर एडमिशन होगा और दो हज़ार उन्नीस में सीटों की संख्या नौ हज़ार एक सौ पचपन थी। वहीं नए शैक्षणिक सत्र में सीटों की संख्या बढ़ाकर नौ हज़ार तीन सौ पैंसठ हो गई है। नए शैक्षणिक सत्र दो हज़ार बीस में Bihar के पांच सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज में कंप्यूटर साइंस की पढ़ाई भी शुरू करवा दी गई है। सरकार ने Bihar के ग्रामीण इलाके में नौ सौ सड़कों को बनाने में देरी पर जताई नाराजगी। Bihar के गांवों की सड़कों का समय पर गुणवत्तापूर्वक निर्माण नहीं करने वाले ठेकेदारों पर ग्रामीण कार्य विभाग ने नाराजगी जताई है, जिसके तहत विभागीय मंत्री शैलेश कुमार ने अपने नाराजगी व्यक्त करते हुए इस मसले पर समीक्षा की थी। मंत्री के आदेश के आलोक में नौ सौ से अधिक सड़क की योजनाओं से जुड़ी सौ से अधिक ठेकेदारों को काली सूची में डाल दिया गया। काली सूची में आने के बाद ठेकेदार कभी भी सड़क के लिए टेंडर प्रक्रिया में शामिल नहीं हो सकेंगे। आपको बता दें, बीते दिनों मंत्री ने विभागीय अधिकारियों के साथ ग्रामीण सड़कों के निर्माण कार्य की समीक्षा की थी। उस बैठक में साफ तौर पर कहा गया था कि राज्य के कई ठेकेदार मेरी मर्जी की तर्ज पर काम कर रहे हैं। इस कारण हाल ये हो गया है, गाँव की सैकड़ों सड़कें दो तीन साल देरी से शुरू हुई है। Covid-19 के मामले में तीन स्वास्थ्यकर्मियों की बढ़ी परेशानी। स्वास्थ्य विभाग के कुछ कर्मी भी विभाग का नाम खराब करने में लग गए हैं। एक हफ्ते पहले वेतन घोटाले का भांडाफोड़ होने के बाद अब Covid-19 किट के घोटाले का मामला सामने आया है। Covid-19 के इस माहौल में सभी स्वास्थ्यकर्मी मानवता को शर्मसार कर रहे हैं।
कोविड 19 किट के साथ साथ इसे बेचने में मिली शिकायत के बाद सिविल सर्जन डॉक्टर राम सिंह ने एसीएमओ डॉक्टर राजेंद्र राजेश को जांच का आदेश दिया है, जिसके तहत रिपोर्ट सामने आ गई है, जिसके बाद पूरे मामले के लिए जिम्मेदार पाए गए तीन स्वास्थ्य कर्मियों पर सख्ती से पेश आया गया है, क्योंकि इन सभी कर्मियों का ऑडियो सामने आ गया था। ऑडियो में कहा गया था कि चार पांच लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव को लेते आना और हमें दे देना। हालांकि कोविड 19 के माहौल में इस तरह का काम काफी संगीन माना जा रहा है। Shahnawaz Hussain ने Darbhanga के बाद अब Bhagalpur में Green Field Airport को तैयार करने की कही बात। भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता और पूर्व केंद्रीय मंत्री सैयद Shahnawaz Hussain ने Darbhanga के बाद Bhagalpur में Green Field Airport को बनाने की बात कही है, जिसके तहत वो प्रधानमंत्री से जल्द ही मुलाकात करने वाले हैं। जल्द ही Bhagalpur को यह सौगात मिल सकती है। केंद्रीय प्रवक्ता ने रविवार को पार्टी कार्यालय में पत्रकारों से बातचीत करते हुए उक्त बातें कही और साथ ही पुराने हवाई अड्डे से हवाई सेवा शुरू होने की संभावना नहीं होने की भी बात कही है। पहले जब हवाई सेवा शुरू करने का प्रयास किया गया था तो कुछ लोगों ने व्यवधान डाला था। Patna के बाद Bhagalpur नंबर टू सिटी पर पहुंच गया है। रेलवे के क्षेत्र में भी विकास हो रहा है। भोलेनाथ पुल नहीं बनने के अफसोस अभी भी है। वहीं केंद्रीय मंत्री ने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि सोमवार को पुरानी मांग पूरी होने जा रही है। अब चुनावी सभा, शादी, अंतिम संस्कार में सौ लोग हो सकेंगे शामिल। कोविड 19 के माहौल के बीच अब सामाजिक कार्यक्रम में सौ लोगों को अनुमति देने की बात कह दी गई है। इतना ही नहीं, ओपन एयर थिएटर भी जल्द ही खोले जाएंगे। साथ ही शादी और अंतिम संस्कार में भी सौ सौ लोगों को शामिल किया जाएगा। राज्य सरकार ने कंटेनमेंट जोन के बाहर के स्कूलों को पचास प्रतिशत शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक स्टाफ को ऑनलाइन पढ़ाई के पहले काउंसलिंग और संबंधित कार्य के लिए बुलाने की अनुमति दे दी है। इसके साथ ही कंटेनमेंट जोन के बाहर रहने वाले नौवीं से बारहवीं तक के छात्रों को शिक्षकों से मार्गदर्शन के लिए बाईस September के बाद स्कूल जाने की अनुमति दी जा सकती है, लेकिन इसके लिए उन्हें अभिभावकों की लिखित अनुमति लेनी होगी। हालांकि स्कूल, कॉलेज, कोचिंग क्लासेस तीस September तक बंद रहेंगे। सिनेमा हॉल और स्विमिंग पूल भी फिलहाल बंद रखने का आदेश दिया गया है। Patna सहित इक्कीस जिलों में कल बारिश होने के आसार। बंगाल की खाड़ी से चलने वाले निम्न हवा के दबाव की वजह से Patna के दक्षिण Bihar के इक्कीस जिलों में बाईस September को बारिश होने की संभावना जताई गई है। फिलहाल Patna में रविवार को हवा की रफ्तार चार किलोमीटर प्रति घंटे से उमस भरी गर्मी का एहसास देखने को मिला। हालांकि इस दौरान तापमान छत्तीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं मौसम विभाग की माने तो सोमवार को बादल छाए रहेंगे, लेकिन उमस भरी गर्मी पड़ेगी। Bihar में मानसून की शुरुआत काफी अच्छी रही। जुलाई के अंतिम सप्ताह में Bihar में सामान्य से अधिक बारिश दर्ज की गई। अगस्त के तीसरे सप्ताह में घटकर यह निचले स्तर पर पहुंच गई। September के तीसरे सप्ताह में बारिश सामान्य से चौदह फीसदी अधिक रिकॉर्ड की गई। Bihar में चार हजार छह सौ अड़तीस पदों पर असिस्टेंट प्रोफेसर की होगी बहाली। Bihar के तेरह विश्वविद्यालयों में बावन विषयों के चार हजार छह सौ अड़तीस रिक्त पदों पर सहायक प्रधान अध्यापकों की नियुक्ति जल्द करवाई जाएगी। राज्य सरकार ने रविवार को छुट्टी होने के बावजूद Bihar राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग को इन पदों पर नियुक्ति की अधिसूचना जारी कर दी है, जिसके बाद अब जल्द ही इन पदों पर विज्ञप्ति कर अभ्यर्थियों से आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। इस बारे में जानकारी देते हुए शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने बताया है कि जल्द ही Bihar में सहायक प्रधान अध्यापक के पदों पर बहाली करवाई जाएगी। इसके लिए जल्द ही अभ्यर्थियों से आवेदन पत्र मांगे जाएंगे। सभी विषयों को मिलाकर विषयवार सबसे अधिक व्यक्तियों की बात की जाए तो सर्वाधिक आठ हजार छप्पन पदों पर Lalit Narayan Mithila विश्वविद्यालय और सबसे कम पदों पर मौलाना मजहरुल हक अरबी फारसी विश्वविद्यालय में नियुक्ति होगी। Bihar के कई रेलवे स्टेशन से 10 जोड़ी क्लोन ट्रेन का परिचालन हुआ शुरू। Bihar के अलग अलग रेलवे स्टेशन से आज से 10 जोड़ी स्पेशल क्लोन ट्रेन का परिचालन शुरू करवाया गया है। रेलवे बोर्ड की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार यह ट्रेन पूरी तरह आरक्षित होंगी। इसके लिए अग्रिम आरक्षण अवधि 10 दिन रखी गई है। इसका किराया हमसफर एक्सप्रेस के सामान्य रखा गया है। इसके साथ ही राजेंद्र नगर से हर रविवार को दोपहर तीन बजे क्लोन स्पेशल ट्रेनों का परिचालन करवाया जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार सहरसा नई दिल्ली क्लोन विशेष गाड़ी प्रतिदिन सहरसा से पांच बजे प्रस्थान कर अगले दिन पांच बजकर दस मिनट पर नई दिल्ली पहुंचेगी। वापसी में यह ट्रेन हर दिन सत्रह बजकर पचपन मिनट पर प्रस्थान कर अगले दिन अठारह बजकर पंद्रह मिनट पर सहरसा पहुंचेगी। इस तरह Darbhanga नई दिल्ली क्लोन विशेष गाड़ी प्रतिदिन Darbhanga और दिल्ली से खुलेगी। Bihar में कल आयोजित होगी बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा। Bihar बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2020 की तैयारी हो गई है। यह परीक्षा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा मिली अनुमति के अनुसार 22 September यानी कि कल आयोजित करवाई जाएगी, जिसके तहत राज्य के 10 शहरों में इसका आयोजन करवाया जाएगा, जिससे Patna, गया, Bhagalpur, मुजफ्फरपुर, आरा, छपरा, Darbhanga, मधेपुरा, मुंगेर, पूर्णिया का नाम शामिल है, जहां पर कुल मिलाकर दो सौ अठहत्तर परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा का आयोजन करवाया जाएगा। Patna में कुल मिलाकर चौरासी केंद्र बना दिए गए हैं, जहां पर एक लाख बाईस हजार तीन सौ इकतीस परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल होने वाले हैं, जिसमें नियमित बीएड के एक लाख सोलह हजार एक सौ तीस छात्र, दूरस्थ शिक्षा से बीएड के छह हजार और शिक्षा शास्त्र के एक सौ इक्यासी छात्र सम्मिलित होंगे। उप मुख्यमंत्री Sushil Kumar Modi ने नरेंद्र मोदी से मिलते ही अलीमुद्दीन की नाराजगी खत्म होने की कही बात। नरेंद्र मोदी से नाराज चलने वाले अलीमुद्दीन को लेकर उप मुख्यमंत्री Sushil Kumar Modi ने अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने रविवार को इस पूरे वाकया को दोहराया है। आपको बता दें, कभी नरेंद्र मोदी से नाराज रहने वाले बीस वर्षीय मुस्लिम युवक अपने अनेक सवालों के साथ जब नरेंद्र मोदी से मिलने पहुंचे तो उनकी धारणा ही बदल गई। व्यक्तिगत सवालों के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पूरे व्यक्तित्व की पड़ताल की, जो असंख्य युवक के लिए प्रेरणास्पद रहे। वहीं उप मुख्यमंत्री Sushil Kumar Modi ने उसी युवक के पेट्रोलियम इंजीनियर Patna निवासी सुल्तान अलाउद्दीन लिखित पुस्तक ऑन पॉइंट नरेंद्र मोदी को अपने सरकारी आवास पर लोकार्पण किया है। उन्होंने कहा है कि जब लेखक ने नरेंद्र मोदी से पूछा कि आपने मुसलमानों के लिए क्या किया है, मोदी ने बेबाकी से कहा कि ना मैंने मुसलमानों के लिए कुछ किया है और ना ही हिंदुओं के लिए कुछ किया। अगर कुछ किया है तो वो साढ़े पांच करोड़ गुजरातियों के लिए किया है। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने सरकार पर साधा निशाना। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और राष्ट्रीय जनता दल नेता Tejashwi Yadav ने नीतीश कुमार की सरकार पर बीते दिन एक बार फिर से निशाना साधा है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि भाजपा नीत नीतीश सरकार Bihar के लिए खरपतवार बन चुकी है, इसलिए प्रदेश के लोग अब नीतीश सरकार को बाहर करें। Tejashwi Yadav ने ट्वीट पर लिखा कि Bihar की खुशहाली और बेहतरी के लिए अब की बार इस बार खरपतवार को उखाड़ फेंकना होगा, तभी Bihar में फलदायक किसानी, रोजगार और उद्योग की अच्छी फसल लहराएगी। जय किसान, जय Bihar, जय भारत। Tejashwi Yadav ने केंद्र सरकार के उस फैसले के बात की जिसमें रविवार को दो कृषि विधेयक की मंजूरी दे दी गई थी। वहीं Tejashwi Yadav ने कृषि बिल के खिलाफ Bihar में पच्चीस September को मुहिम चलाने की चेतावनी तक दे दी। प्रीति जिंटा ने आईपीएल मैच के दौरान अंपायरिंग पर उठाए सवाल। दिल्ली कैपिटल्स और किंग्स इलेवन पंजाब के बीच रविवार को खेले गए आईपीएल मैच में घटिया अंपायरिंग का मुद्दा तुल पकड़ने लगा है। अब इस मुद्दे पर किंग्स इलेवन पंजाब की मालकिन प्रीति जिंटा ने भी नाराजगी व्यक्त की है, जिसके तहत उन्होंने बीसीसीआई को निशाने पर लेते हुए कहा कि ऐसी टेक्नोलॉजी का क्या काम जो गलत फैसले को ना रोक सके। साथ ही उन्होंने बीसीसीआई के नए नियम लाने की अपील भी की है।
आपको बता दें, आईपीएल का दूसरा मैच रविवार को टाई हो गया था। इसके बाद सुपर ओवर में दिल्ली को जीत मिली, लेकिन इससे पहले अंपायर ने उन्नीसवें ओवर में पंजाब की टीम को एक रन देने से यह कहते हुए मना किया कि वो शॉर्ट रन था। प्रीति जिंटा ने सोशल मीडिया पर अपना गुस्सा निकालते हुए कहा कि इस एक रन ने मुझे करारा झटका दिया है। ऐसी टेक्नोलॉजी का क्या काम इसका इस्तेमाल नहीं किया जा सके। देश में Covid-19 प्रभावितों की संख्या पहुंची चौवन लाख के पार। देश में Covid-19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। हालांकि भारत में स्वस्थ होने वालों की दर ज्यादा बताई जा रही है। वहीं रिकवरी के मामले में भारत दुनिया के अन्य देशों से आगे निकलकर पहले स्थान पर बना हुआ है। वहीं प्रभावितों की बात करें तो बीते चौबीस घंटे में स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार कुल मिलाकर छियासी हजार नौ सौ इकसठ नए मामले दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या चौवन लाख सतासी हजार पांच सौ अस्सी पर पहुंच गई है, जिसमें से सतासी हजार आठ सौ बाईस लोगों की जान जा चुकी है। हालांकि स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बीते चौबीस घंटे में ग्यारह सौ तीस लोगों की जान जाने की खबर साझा की गई है। वहीं ठीक होने वालों की संख्या प्रभावितों से ज्यादा बताई, जिसके तहत कुल मिलाकर बीते चौबीस घंटे में तिरानवे हजार तीन सौ छप्पन मरीज ठीक हो चुके हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Covid-19 के इस माहौल में Bihar के शिक्षण संस्थानों को खोलना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।